Hello friends, welcome back to the channel learn with Sandhya Shivi. Friends, पिछली वीडियो में हमने Exercise 11.3 का क्वेश्चन नंबर फोर्थ किया था। आज इस वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर फिफ्थ करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ से। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ क्या है? Daniel is painting the wall and ceiling of a cuboidal hall with length, breadth and height of 15 metre, 10 metre and 7 metre respectively. Daniel है जिसने ना सीलिंग वॉल पेंट की और क्यूबॉइडल हॉल भी पेंट किया, जिसकी लेंथ क्या है आपको 15 मीटर, ब्रेथ 10 मीटर और हाइट 7 मीटर। और रिस्पेक्टिवली मैंने मतलब आपको बताया अगर ये लेंथ है तो पहला वाला लेंथ होगा, फिर ये ब्रेथ है तो ये सेकंड वाला आपका ब्रेथ होगा, ठीक है। रिस्पेक्टिवली का मतलब यही होता है। फिर from each can of paint 100 metre square of area is painted, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, अगर एक जो कैन है, जैसे कि एक डब्बे में आता है पेंट है ना, तो वो क्या है, उससे कितना एरिया पेंट होगा, 100 मीटर स्क्वायर एरिया पेंट होगा, ठीक है। फिर क्या बोल रहा है, how many cans of paint will she need to paint the room. तो पूरे रूम को पेंट करने के लिए पेंट के कितने डब्बे चाहिए होंगे, यानी कैन के हमें कितने डब्बे चाहिए होंगे रूम को पेंट करने के लिए, यही हमें पता करना है। तो चलिए करते हैं इसको। अब इसमें आपको क्या दे रखा था, आपको लेंथ दे रखा है, ठीक है। लेंथ क्या दिया हुआ था आपका 15 मीटर, फिर आपका इसमें ब्रेथ दे रखा है, क्या दिया हुआ था 10 मीटर, ठीक, और आपकी हाइट इसमें दे रखी थी 7 मीटर। इतना आपको इस क्वेश्चन में दे रखा है। और आपको क्या निकालना है कि हमें पहले हम क्या निकालेंगे इसमें एरिया टू बी पेंटेड, हमें कितना एरिया पेंट करना है, उसके बाद हम निकालेंगे कि हमें कितने डब्बे चाहिए होंगे पेंट के, पूरा रूम पेंट करने के लिए। तो सबसे पहले हम इसमें क्या निकालेंगे, एरिया निकालेंगे कि हमें एरिया कितना एरिया पेंट करना है। तो चलिए इसको करते हैं। तो एरिया, ठीक, एरिया टू बी पेंटेड, ठीक है, पेंटेड क्या हो जाएगा, कितना एरिया वो पेंट कर रहा था, वो पेंट कर रहा था आपका एरिया ऑफ क्यूबॉइडल शेप का वो पेंट कर रहा था ना हॉल, तो उसकी जो चार दीवारें होंगी, ठीक है ना, एरिया ऑफ फोर वॉल्स, ठीक है, वो उसको पेंट करना है, प्लस एरिया ऑफ सीलिंग वो पेंट कर रहा था, ठीक है, एरिया ऑफ सीलिंग जो था वो भी, जैसे हमने क्वेश्चन नंबर फोर्थ में ही किया ना, उसकी जो हमें चार साइड ही निकालनी थी और प्लस उसमें क्या हमने उसके छत का भी बताना था एरिया, ठीक है। वैसे ही इस वाले क्वेश्चन में हमें फोर वॉल्स है और क्या उसका सीलिंग, एरिया ऑफ सीलिंग यानी छत, ठीक है, area of ceiling, C E I double L I N G, ठीक है, सीलिंग ये हमें होगा। अब एरिया ऑफ फोर वॉल्स का क्या हो जाएगा आपका, लिटरल सरफेस एरिया, ठीक है, तो वही वाला फॉर्मूला लगाएंगे हम क्वेश्चन नंबर फोर्थ वाला ही, two H two into H L plus breadth plus area of ceiling का क्या हो जाएगा, लेंथ इंटू ब्रेथ।
ठीक है, यही होगा। अब यहाँ पुट करते हैं टू का टू और हाइट इसमें क्या है आपकी? सेवन है, ठीक? यहाँ मैंने लिखा हाइट सेवन है और और आपकी लेंथ क्या है? फिफ्टीन है और ब्रेथ क्या है आपकी? टेन है, ठीक? प्लस लेंथ क्या है आपकी? फिफ्टीन और ब्रेथ क्या हो जाएगा आपका? टेन, ठीक है? अब इसको इंटू करते हैं, क्या आ जाएगा आपका? यहाँ सेवन टू जा हो गया है फोर्टीन, ठीक? फिर ये टेन में फिफ्टीन प्लस करें तो क्या आ जाएगा? ट्वेंटी फाइव प्लस और इसको हम इंटू करें तो क्या आ जाएगा? वन फिफ्टी, ठीक है? अब यहाँ ट्वेंटी फाइव को फोर्टी से इंटू करें तो थ्री फिफ्टी आएगा, ठीक? प्लस ये वन फिफ्टी ऐड कर देंगे तो क्या आ जाएगा? फाइव हंड्रेड और क्वेश्चन मीटर में चला था मीटर स्क्वायर। तो अब हमें कितना एरिया पेंट करना है? Five thousand metre square area, इतना एरिया हमें पेंट करना है। तो हमें अब पता चल जाएगा कि कितने हमें कैंस के कैंस के डब्बे चाहिए होंगे पेंट करने के लिए, ठीक है? तो जो हमारा एक कैन था वो कितना था? हंड्रेड मीटर स्क्वायर के बराबर था, ठीक है? तो ऐसे लिखेंगे number of cans is equal to area to be painted, ठीक है, पेंटेड, फिर नीचे हो जाएगा आपका ये एरिया कैन बी, ठीक है, कैन बी पेंटेड, पेंटेड, ठीक है, पेंटेड बाय वन कैन, ठीक है, एक कैन से। तो क्या हो जाएगा ये फाइव हंड्रेड है जो centimetre square as it is यहाँ लिखेंगे, ठीक है, सॉरी मीटर स्क्वायर, और ये आपका क्या था, एक कैन हंड्रेड मीटर स्क्वायर था, ठीक है। तो इसको कट कर देंगे तो हमें पता चल जाएगा कि हमें कितनी कैन की ज़रूरत है। लेकिन आपको तो इसी तरह देख के भी पता चल रहा होगा कि हमें फाइव कैन की यहाँ पे ज़रूरत होगी, ठीक है। तो ये जीरो से जीरो कट गया, क्या बचा, फाइव आ गया, ठीक, फाइव कैंस की हमें यहाँ पे ज़रूरत होगी। तो इस क्वेश्चन में केवल हमें इतना ही करना था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.